आज की कहानी का नाम है, खामोश यां, यह इस कहानी का सेकंड भाग है, यह एक हिंदी कहानी है, चलिए शुरू करते हैं, रास्ते भर सभी शान्त थे, रिया पीछे की सीट पर सर लगाए जपकिया ले रही थी, आलोग ड्राइविंग कर रहा था और बगल वाली सीट पर बै रेगिंग किया जाना आम बात है, हालां कि रेगिंग एक अपराध है, सुन यार रिया बता रही है कि रूम नंबर 305 में कुछ स्टुडेंट्स मिलकर न्यू स्टुडेंट्स को परेशान कर रहे हैं, रितिक ने कैंटीन से अंदर आते हुए आरुश ने फोन में ही जुके हुए कहा, रिया क्या कर रही है, रितिक ने टेबल पर दोनों हाथ रख कर जुकते हुए कहा, मेरे शोना, वो हमारा असाइंगमेंट कम्प्लीट कर रही है, उसको शिवम ने बताया था और शिवम उनको रोकने भी गया था पर वह नहीं माने और तू तो जानता है, भया चाय मंगाएंगे और चाय का गिलास फिर से तोड़ेंगे। रितिक बिना पीछे मुड़े टीटू से माथा खुजाते हुए बोला, बाबू इसलिए तो कहता हूँ, हर बार और इस बार भी कहुंगा कि बेटा गिलास टील के रखा कर। ये सब तो चलता ही रहता है, आरुश और रितिक सीलियों के रास्ते रूम नंबर 305 तक जाते हैं, टेबल पर पैर रखे हुए वैभव अपने संगलासस हाथ में गुमाते हुए अपने दोस्तों के साथ हंस रहा था, ये बताओ तुम सब में से कौन-कौन सिंगल है और कौन- कर 10-12 जुनियर थे जिन में से 3-4 को छोड़कर सभी ने हाथ खड़ा कर दिया, ए तु हां तु ही ब्लू टॉप वाली, चल इधरा, वैभव ने पीछे खड़ी एक लड़की को देखते हुए कहा, तेरा कोई बॉइफ्रेंड नहीं है ना, चल उस वाइट शर्ट वाले इसे ही लड़की का हाथ पकड़ने की कोशिश की, लड़की एकदम से साइट होते हुए बोली, देखिए आप सीनियर हैं इस नाते हम आपकी इज़द करते हैं पर यह इज़द भी जब तक ही की जाएगी जब तक आप अपनी हद में रहेंगे, पूरी क्लास में सननाता चा गया क्योंकि किसी ने अभी तक इतनी हिम्मत नहीं की कि कोई वैभव या उसकी ग्रुप से इस तरह हुंची आवाज में बात कर सके, वैभव इस बात से तिल मिला गया और चीखते हुए बोला, तू इस तरह बात करेगी मुझसे, वैभव पाटिल से, तेरी हिम्मत कैसे भूल गई क्या कि यह वैभव पाटिल क्या क्या कर सकता है? कहते कहते वैभव जैसे ही उस पर हाथ उठाने को हुआ पीछे से आरुश ने आकर उसका कॉल अपकर लिया और अपने सामने करते हुए बोला, मिस्टर वैभव, ज्यादा इज़द तुझे पच्चती नहीं है क क्यों हर बार तु यही दो कॉली की हरकते दोहराता है? वैभव आरुश का हाथ जटिकते हुए अपने साथियों से बोला, लेट्स गो गाइज! और मुर्तिक मुर्ते उसकी तरफ आँखो ही आँखो में I will see you later! का इशारा करते हुए चला गया, आप सभी भी अपनी अपनी क्लासेज में जाए, कहते हुए आरुश भी रितिक के साथ चला गया! आरुश और रितिक की क्लास आज थी नहीं, इसलिए दोनों वापस आकर कैंटीन में बैक गए! रितिक ने टीटू को चार चाय का ओडर दिया और दोनों बाते करने लगे! यार इस वैभव का कुछ तो करना पड़ेगा! हम क्या करें? हम तो बस वही कर रहे हैं जो हमारा काम है! तुम दोनों ने ही मुझे फंसाया था इस सुकॉल एंटी रेगिंग कमीटी के चक्कर में! चल कोई ना शोना ये लास्ट इयर है! रितिक ने टीटू के हाथ से चाय की कप टेबल पर रखते हुए कहा! तभी रिया भी हाथों में फाइल्स पकड़े हुए आए और थंडी सांस छोड़ते हुए और उसके बगल वाली चेयर पर बैक गई! और नीचे से रितिक के जोर से पैर मारते हुए मुझ बनाते हुए बोली, कमी ने अपना काम करना खुद सीख ले! कब से तेरा असा चाय पी! ये शिवम कहां रह गया! रिया चाय की चुस्किया लेते हुए बोली आ रहा है! अभी बस पड़ा हुआ है अपनी रितु मेडम को मनाने की चक्कर में! इतने में पीछे से शिवम और रितु आते हैं! रितु कुरसी पर बैकते हुए बोली, मनाना क्या इसका? हम लोग तो बस दो चार सौरी बेबी, सौरी स्वीटु बोलने पर ही मन जाते हैं अगले दिन फिर वही शुरू! रिया अरे यार अब बेचारे की नजर ही ऐसी है कि हर वक्त लड़कियों पर जाकर ही रुपती है! वैसे उस वैभव का क्या हुआ सुना है इस बार ज्यादा नहीं बोला, शिवम ने आरुष के कंदे पर थपकी मारते हुए कहा! अरे छोड़ो सब अब, चाय पियो प्रितिक ने चाय का कप शिवम को देते हुए कहा! इसके लिए तो कौफी मंगा दे, रिया ने आरुष की तरफ इशारा करते हुए कहा! नहीं आजमन नहीं है, बड़ी आखे पता नहीं क्यों आरुष के मन में बार-बार उसके ख्याल आ रहे थे! वर्तमान, ब्रेक लगने और फोन की आवाज के साथ ही आरुष का ध्यान तूटा! वाच्टमेन ने गेट खुला और गारी एक बड़े से आली शान बंगले के अंदर पहुची! बड़ लियारे से अंदर जाकर एक बड़ा ही आली शान बंगला जो दूधिया रोशनी से जगमगा रहा था बड़े बड़े जूमर, सुन्दर पैंटिंग से सजे उस धर में तीनों को कोई देखाई नहीं दिया! आरुष ने आवाज लगाई, दादा ओ दादा, तभी उपर से एक धेर उमर का व्यक्ति जो शर्ट और पायजामा पहने हुए था और एक हाथ में सफेद साफा पकड़े हुए धीरे-धीरे सीरियों से उतरते हुए आया! अरे लाला, हम जगे ही थे पता है ना हमको थोड़ी चिंता हुई रही! बहुते ही रात हुई गई ना! हमको बड पिताजी की मा के मायके के गाव के ही हैं! कहने को तो मोहन दादा इस घर के नौकर है पर इस घर के एहम सदस्य की तरह हैं! सब दादा को अपना ही समझते हैं! अब दादा, आप हो सब छोड़ो ये बताओ कुछ रखा है खाने को! पार्टी का सारा खाना भागदौर में बस दादा बस आपका इतने प्यार से! लाली, बोलना ही आधा पेक भर देता है! रिया ने नाटक की तरह हैक्टिंग करते हुए कहा! अरे लाली, तुम सब हमारे अपने ओं और फिर हमाई तो जैसी भाशाए! दादा ने रिया के सर पर हाथ फेरते हुए कहा! छोटे लाला तुमको लगाए दे! दादा ने मुलते हुए पूछा! नहीं दादा बस इसी भुकतर को दे दो! आरुशी ने प्रिया को सर पर चपत लगाते हुए कहा! तू जलता क्यों है रे शो ना! तू रोकना तेरी फैमिली को! बोल दे सबसे की कोई भी मुझसे और रितिक से प्या दादा प्रेम लाला के कमरा में! रिया आयुशी के कमरे में कौन है? दादा लाली अकेली सोई रही है! तुम पहले खाना खाए लो फिर हम दे जाएंगे चादर! रिया नहीं! नहीं दादा आप परिशान मत होना! मुझे तो बस थोड़ा सही खाना है! एक काम करो आप पाए रहे कपड़ा तो कमरा में चादर ना रखी! रिया अरे मैं करती हूँ ना! आप निकाल लो चादर! दादा नहीं मानोगी बेटा! चलो आओ जल्दी करके! रिया काम करके आयुशी के कमरे में आ जाती है और सो जाती है! उधर आरोश अपने कमरे में करवटे बदल र पर वो तो उस दिन के बाद कभी कॉलेज भी नहीं आई! क्या ये वही थी? करवटे बदलते बदलते जाने कब आरोश को नींद आ गई! सुबह मोबाईल के अलार्म के साथ पांच बजे आरोश की नींद खुली! और इसी के साथ इस कहानी का ये हध्याय समाप्त होता है! अगर आप इस कहानी को आगे भी पढ़ना चाहते हैं तो इस कहानी का अगला भाग जरूर पढ़े!